स्वागत है आपका मेरे channel Happy Gym Mania channel में। तो दोस्तों, मेरा चैनल में हमेशा आपको एक हमेशा ऐसे वीडियो मिलेंगे जिसमें आपके पास बजट कम है और आप अच्छा खासा जिम एक्सरसाइज करना चाहते हो, चाहे आप शायद सप्लीमेंट्स की बात करें, इन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको जानकारी देता हूं। तो दोस्तों, आज हम बात करते हैं कि आप जिम जा रहे हैं, वर्कआउट कर रहे हैं या आप नॉर्मल एक्टिविटीज़ में हैं और आपको प्रोटीन का रिक्वायरमेंट है। अब ऐसी कंडीशन में आपको आपका ट्रेनर जो है वो सजेस्ट करता है कि आपको whey protein लेना चाहिए, लेकिन दिक्कत ये आती है कि आपका बजट उतना नहीं है, आप महीने के इतने पैसे खर्च नहीं कर सकते हैं। तो क्या ऐसा व्यक्ति अपना शरीर नहीं बना सकता? तो इसी टॉपिक के ऊपर आज ये मेरा वीडियो है। इस ये वीडियो दो सीरीज़ में बनेगा। एक बनेगा ऐसे व्यक्तियों के लिए जो कि नॉर्मल वेट पे हैं, जो गेनिंग मसल मास भी चाहते हैं, साथ में फैट बढ़ाना भी चाहते हों, और दूसरा वीडियो रहेगा ऐसे व्यक्तियों के लिए जो लीन मसल मास को बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों, हम बात करते हैं कि यदि हम whey protein नहीं ले सकते हैं तो ऐसा कोई क्या ऐसा कोई सोर्स नहीं है जो हमें हमारे घरों में आसानी से उपलब्ध हो जाए और जिससे हम हमारे शरीर को बना सकें। तो इसी विषय में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आज का पहला वीडियो रहेगा ऐसे व्यक्तियों के लिए जो कि अंडरवेट हैं, नॉर्मल हैं, है ना। तो ऐसे व्यक्ति जिन्हें मसल मास के साथ अपना वेट भी इम्प्रूव करना है, वो लोग किस तरीके से अपना प्रोटीन के इंटैक को पूरा कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं हम प्रोटीन इंटैक की। तो पहला प्रोटीन इंटैक हम ये बहुत सी सीरीज़ में मिलता है। देखिए दोस्तों, आपको नट्स में भी प्रोटीन मिलेगा, आपको डेयरी प्रोडक्ट में भी प्रोटीन मिलेगा, आपको दालों में भी प्रोटीन मिलेगा, आपको सब्जियों में भी प्रोटीन मिलेगा, आपको नॉनवेज जो होता है मांसाहार में भी प्रोटीन मिलेगा। तो वो कौन से स्पेशल फूड्स हैं जिसे हम स्पेशली बोलेंगे जिसमें हमको ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन मिल जाएगा, तो आज उसके बारे में जानते हैं। तो पहला प्रोडक्ट जो है हम शुरुआत करते हैं नट्स से। ये नट्स मतलब ड्राई फ्रूट्स जो हैं आपके, वो क्या क्या हैं। सबसे पहले देखते हैं हम काजू से। तो दोस्तों बात करें हम काजू की, तो यदि हम सौ ग्राम यदि काजू लेते हैं तो उसमें हमें लगभग अठारह ग्राम के करीब प्रोटीन मिल जाएगा। यदि हम बादाम खाते हैं तो बादाम में हमें सौ ग्राम बादाम में हमें इक्कीस ग्राम, जी हाँ इक्कीस ग्राम के करीब प्रोटीन मिल जाएगा। यदि बात करें अखरोट की, तो अखरोट में भी सौ ग्राम के यदि हम अखरोट लेते हैं तो उसमें हमें पंद्रह ग्राम जो है प्रोटीन मिल जाएगा। मूंगफली, जी हाँ हम देखें मूंगफली, मूंगफली बहुत सस्ता आइटम है। तो यदि आप मूंगफली खाते हैं तो आपको सौ ग्राम मूंगफली में लगभग छब्बीस ग्राम प्रोटीन जो है वो मिल जाएगा। तो ड्राई फ्रूट्स जो है बहुत अच्छा जो है तरीका है आपको फैट के लिए, और साथ में ही ये आपको अच्छी प्रोटीन भी देगा। बात करें सब्जियों की, तो दोस्तों सब्जियों में बहुत सारी सब्जियां तो हैं, लेकिन कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जो आपको प्रोटीन जो है वो अच्छी मात्रा में देगी। तो सबसे पहली सब्जी है, हम बात करें ब्रोकली की। जी हाँ, ब्रोकली जो है अब आसानी से भारत में अवेलेबल है। तो यदि आप एक कप यदि ब्रोकली लेते हैं तो इसमें आपको पाँच ग्राम के करीब प्रोटीन मिल जाएगा। और साथ में यदि आप एक कप मटर यदि लेते हैं तो मटर में भी आपको दस ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा। बात करें दोस्तों ग्रीन बीन्स की, तो ग्रीन बीन्स को यदि आप एक कप लेते हैं तो इसमें भी आपको पाँच ग्राम के करीब प्रोटीन मिल जाएगा। पालक, जी हाँ, पालक जो है बहुत कॉमन सी फूड्स हैं हमारे इंडिया में। तो पालक यदि आप लेते हैं तो पालक यदि एक कप पालक में आपको छः ग्राम के करीब प्रोटीन मिल सकता है। तो ये हुई सब्जियां सब्जियां जिसमें आपको आसानी से प्रोटीन मिल सकता है। हालांकि हम देख रहे हैं कि इसमें प्रोटीन की मात्रा थोड़ी सी कम है, लेकिन कुछ नहीं से कुछ तो बेहतर है। तो ये जो है सब्जियों में आपको प्रोटीन मिल रहा है। अब बात करते हैं हम ब्राउन राइस की। दोस्तों आपको जिमों में अक्सर बोला गया जाता है कि यदि आप ब्राउन राइस खाएंगे तो बहुत बेटर होता है, क्योंकि इस ये इसमें कॉम्प्लेक्स कार्ब भी होता है। तो ब्राउन राइस यदि आप एक कप बना हुआ एक कप यदि ब्राउन राइस यदि लेते हैं तो ब्राउन राइस में आपको पाँच ग्राम प्रोटीन मिलेगा। और यदि आप दूध पीते हैं, जी हाँ, यदि आप काउ मिल्क पीते हैं तो एक कप एक कप में एक कप काउ मिल्क में गाय के दूध में आपको आठ ग्राम के करीब प्रोटीन मिल जाता है। कुछ लोग हमारे भारत में इजी आजकल अवेलेबल है आ, सोया मिल्क, तो यदि आप सोया मिल्क लेते हैं तो एक कप सोया मिल्क में भी आपको लगभग आठ ग्राम के करीब प्रोटीन जो है वो मिल जाता है। तो दोस्तों बात करें टोफू, जी हाँ दोस्तों टोफू जो है ये दूध से बना हुआ होता है, आजकल अवेलेबल है। फिर भी यदि आपके अवेलेबल आपके यहाँ अवेलेबल नहीं है तो कोई बात नहीं, मैं इसका बता दूं आपको कंटेंट्स के। यदि आप एक कप यदि टो, टोफू यदि यूज़ करते हैं तो आपको इसमें बीस ग्राम के करीब प्रोटीन मिल जाता है। तो दो, दोस्तों बात करें दाल की, तो दाल की यदि बात करें तो हमें सौ ये बताया जाता है कि सौ ग्राम दाल में जो है वो लगभग तेईस ग्राम के करीब में प्रोटीन होता है। लेकिन दोस्तों एक सच ये है कि दाल जो होती है हम बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं खाते हैं। यदि आपके घर में दाल बनती है तो आप देखते होंगे कि बहुत एक कप दाल में सारा परिवार उसे खा लेता है। तो दाल प्रोटीन का एक बहुत अच्छा सोर्स है, लेकिन आप यदि इसे स्प्राउट्स के रूप में खाएंगे तो आपको ज़्यादा बेहतर रहेगा। सब्जी के रूप में यदि आप दाल की दाल यदि बनाते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन आपको नहीं मिल सकता। तो बात करें दालों की, तो दाल को आप किसी भी फॉर्म में ले, आप किसी भी प्रकार की दाल लीजिए, उसमें आपको एक कप दाल एक कप में आपको लगभग तेईस ग्राम के करीब प्रोटीन मिल सकता है। बात करते हैं चने की, जी हाँ, काले चने जिसे हम बोलते हैं, हम देसी चने भी जिसे बोलते हैं। यदि आप एक कप यदि चने लेते हैं तो इसमें आपको लगभग तेईस ग्राम के करीब प्रोटीन इसमें भी मिल जाएगा।
बात करें दोस्तों सोयाबीन की, जी हाँ, सोयाबीन नट्स जो होते हैं, सोयाबीन थोड़ा सा कंट्रोवर्सी बनी हुई है क्योंकि ये टेस्टोस्टेरोन को डाउन करता है और जो प्रॉब्लम है एक प्रकार की, तो बेहतर है कि सोयाबीन को बहुत ज़्यादा यूज़ ना किया जाए। लेकिन फिर भी मैं आपको इसके कंटेंट्स बता दूं कि यदि आप सोयाबीन को यदि यूज़ करते हो तो एक कप सोयाबीन में छत्तीस ग्राम के करीब प्रोटीन आपको मिल सकता है। लेकिन थोड़ा इसे डेली यूज़ मत कीजिए। यदि आप पुरुष वर्ग से बिलोंग करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा सोयाबीन को यूज़ नहीं करना चाहिए, मेरा अपना पर्सनल सजेशन है। और बात करें, अब बात करते हैं दोस्तों नॉन वेज की। तो दोस्तों नॉन वेज जो है, ये बात सच है कि प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है। यदि आप एक अंडा भी यदि लेते हैं तो एक अंडे में छः ग्राम के करीब प्रोटीन होता है। और यदि आप एग वाइट यूज़ करते हैं, जी हाँ, एग वाइट मतलब यदि आप उसकी योक निकाल देते हैं तो एग वाइट में, एक एग वाइट में आपको चार से पाँच ग्राम के करीब प्रोटीन जो है वो मिल जाएगा। दूसरा चिकन, जी हाँ, चिकन में चिकन में बेस्ट होता है चिकन ब्रेस्ट। यदि आप चिकन ब्रेस्ट यदि यूज़ करते हैं तो आपको सौ ग्राम चिकन ब्रेस्ट में लगभग लगभग चौबीस ग्राम के करीब प्रोटीन जो है बहुत आसानी से मिल जाता है। तो प्रोटीन का बहुत बढ़िया सोर्स माना जाता है चिकन को, जो कि ना सिर्फ आपकी मसल मास बाकी आपकी बोन्स के लिए भी बहुत अच्छा होता है और इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करता है। और बात करें फ़िश की, तो फ़िश तो बहुत बढ़िया होती है और फ़िश में यदि आप सौ ग्राम यदि फ़िश भी लेते हैं तो लगभग इसमें आपको तीस ग्राम, जी हाँ तीस ग्राम के करीब प्रोटीन जो है वो इजी अवेलेबल हो जाएगा। तो ये है protein diet ऐसे लोगों के लिए जो कि साइज़ भी गेन करना चाहते हैं और साथ में अपना प्रोटीन का इंटेक भी पूरा करना चाहते हैं। आपको बहुत ज़्यादा महंगे सप्लीमेंट्स में जाने की ज़रूरत नहीं है। इन चीज़ों में से यदि आप अपनी डाइट को पूरा करें तब आपको एक्स्ट्रा सप्लीमेंट्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बॉडी बिल्डिंग हो, आपको मसल मास बढ़ाना हो, किसी भी फील्ड में आपके लिए अच्छा protein diet होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए प्रोटीन को बिल्कुल भी इग्नोर मत कीजिए। बेहतर है कि आप whey protein को भी यूज़ कीजिए और इन्हें भी यूज़ करिए, क्योंकि इनमें प्रॉब्लम ये होती है कि जब आप इसमें जाते हैं तो आपको अच्छी मात्रा में प्रोटीन तो मिलता है, लेकिन कार्ब और फैट भी आपको बहुत ज़्यादा मिलता है, जो कि आपको मोटा बना सकता है। तो ईजी है whey protein, लेकिन यदि आप उसे अफोर्ड नहीं कर सकते तो ये भी रास्ता है। ऐसा नहीं है कि इससे आपका शरीर नहीं बनेगा, शरीर मसल मास इससे भी बढ़ेगा। तो ये है जानकारी whey प्रोटीन को लेकर, नेचुरल प्रोटीन जो आपको आपकी डाइट से मिलेगा। तो मैं हूं Santosh Kumar, Happy Gym Mania channel से। आपको मेरी जानकारी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।